हम अपने घर को साफ़ सुथरा और व्यवस्थित रखने के लिए बहुत सारे तरीके अपनाते हैं, बहुत सारे रूटीन्स फॉलो करने की कोशिश करते हैं। कई बार हम खुद से बनाते हैं और कई बार ना हम दूसरे को देखकर प्रेरित होते हैं और वैसा ही करने की कोशिश करते हैं। लेकिन उसमें से कुछ चीज़ें तो हम अपना लेते हैं जो कि हमारे रूटीन में मैच हो जाती हैं और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें परेशान कर देती हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसी ही टिप्स या आइडियाज़ शेयर कर रही हूँ जिनसे ना आप अपने घर को, किचन को हमेशा व्यवस्थित रख सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं gharkibaat. किचन में काम हम दिन में लगभग तीन बार करते हैं, चार बार भी करते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि हमारा ना ज़्यादातर समय दिन का किचन में निकल जाता है, तो उसको व्यवस्थित रखना, साफ़ रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज यहाँ पे बच्चों की फरमाइश पे मैं बना रही हूँ यहाँ पर हलवा। सिंपल सूजी का हलवा मैंने यहाँ पर बनाया है और अब बन के ये बिल्कुल रेडी हो गया है। अब बच्चों को इसको मैं सर्व करके दे दूँगी, वो खा लेंगे और मैं फिर अपने बाकी काम मैं यहाँ पर करूँगी। तो अगर किचन हमारा साफ़ सुथरा है, व्यवस्थित है, कोई भी एरिया, तो हमारा काम करने का मन करता है, हमारा वहाँ पर बैठने का या फिर कुछ भी चीज़ क्रिएटिविटी करने का मन करता है। लेकिन अगर कोई चीज़ गंदी है, कोई एरिया गंदा है, तो वहाँ पर हमें लगता है कि जल्दी से यहाँ से निकलो, है ना। तो किचन को तो हमेशा हमें कोशिश करनी चाहिए कि इसको व्यवस्थित और साफ़ रखें। तो यहाँ पर जो मेरे ये जो मैं यहाँ पर स्पून्स वगैरह रखती हूँ और ये चाकू वगैरह रखती हूँ, इसको आज मैं क्लीन कर रही थी। दो से तीन दिन में इनका नंबर आता है और ये हमेशा साफ़ रहते हैं इसी वजह से, क्योंकि दो तीन दिन में मैं इनको साफ़ करती रहती हूँ। कई बार क्योंकि बच्चे भी खाना बनाते हैं, कुछ ना कुछ यहाँ पर बनाते रहते हैं, तो उससे भी सामान इधर उधर हो जाता है, तो उसको भी व्यवस्थित करना ज़रूरी रहता है, साफ़ करना ज़रूरी रहता है। क्योंकि बच्चों को ऐसी हैबिट नहीं है कि भाई वो किचन में काम करते हैं, वो तो बस अपने पसंद का कुछ ना कुछ बना लेते हैं और फिर किचन को छोड़ देते हैं। तो ज़िम्मेदारी हमारी है, उसको हमें पूरा करना है। दो से तीन दिन में मैं इसको रेगुलर बेसिस पर साफ़ करती रहती हूँ, क्योंकि ओपन में ये सारी चीज़ें रखी हुई हैं। जो चीज़ें हमारी कैबिनेट के अंदर होती है ना, उसको तो चाहे आप हफ्ते में, पंद्रह दिन में साफ़ कीजिए, फ़र्क नहीं पड़ता है, वो गंदे नहीं होते हैं। लेकिन जो चीज़ें बाहर ओपन में रखी रहती हैं उन पर धूल भी आ जाती है और ग्रीस भी जम जाती है। कितना भी आप चिमनी चला लीजिए, एग्जॉस्ट चला लीजिए, लेकिन फिर भी ग्रीस हो ही जाती है। तो इनको तो हमें रेगुलर बेसिस पर तीन दिन, ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन में इसको हमें साफ़ कर देना चाहिए। तो इसको सारे जितने भी जार्स वगैरह थे सबको मैंने अच्छे से पोंछ दिया है और जहाँ पर मुझे ये रखने हैं उसको भी मैंने अच्छे से साफ़ कर दूँगी यहाँ पर, क्योंकि इस पर भी काफ़ी धूल मिट्टी आ जाती है। तो कभी-कभी तो मैं इसको विम जेल से भी क्लीन कर देती हूँ, कभी-कभी कपड़ा ही ऐसे गीला करके लगा देती हूँ। तो जो भी सामान यहाँ पे, जैसे अचारदानी है, ये आ, कप है जिसमें चम्मच वगैरह रखी रहती हैं, ये आ, टूट गया था तो इसमें मैं यूज़ करती हूँ स्पून रखने के लिए।
बड़ी चम्मच और चाकू वगैरह रखने के लिए उसे रखती हूँ और एक में नमक रख देती हूँ। बस इस तरीके से ये सारा मेरा यहाँ पर काम भी होता है इजीली और चीज़ें व्यवस्थित भी रहती हैं। ये एक शेल्फ़ है दोस्तों जो मैंने आपके साथ शेयर की थी, जिसको मैंने डीआईवाई किया था, तो इसको भी अच्छे से साफ़ कर देंगे। और ये बहुत ही बढ़िया मुझे यहाँ पर लगता है, सामान को लेना रखना बहुत आसान हो जाता है मेरे लिए अगर इसमें मैं रख लेती हूँ तो। लेकिन बार बार बीच बीच में ना मैं इसमें थोड़े चेंजेस करती रहती हूँ। तो इसको भी मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया और जहाँ पर इसे रखना है वो एरिया भी मैंने खूब बढ़िया तरीके से यहाँ पर साफ़ कर दिया है। तो अब इसको यहाँ पर रखेंगे और मैंने कुछ जो मेरे जार्स खाली हो गए थे उनको मुझे फिल करना है, जिसमें कि बादाम वगैरह हैं, काजू हैं, जो कि रेगुलर बेसिस पर यूज़ होते रहते हैं। रात में सोक भी करते हैं और बच्चे भी इन्हें ले लेते हैं, तो उनको भी मैंने आज यहाँ पर रिफ़िल कर दिया है। तो कंटेनर जो मेरे जिनमें मैं रिफ़िल करूँगी वो मैंने पहले ही वॉश कर लिए थे, थोड़े से उनको फिर धूप में रख दिया, वो ड्राई हो गए। अब उनको यहाँ पर मैं फ़िल कर दूँगी। जो काजू बादाम वगैरह जो ऐसी चीज़ें हैं ना जो हेल्दी हैं, जो आपके बच्चे खाएं तो अच्छा रहेगा, तो उन चीज़ों को कोशिश कीजिए कि उन्हें बाहर रखें। मैं भी ज़्यादातर ऐसा ही करने की कोशिश करती हूँ कि उन चीज़ों को बाहर रखूँ डब्बे में करके, वो भी ट्रांसपेरेंट डब्बे में करके, कि बच्चों को दिखे और वो उनमें से निकाल कर खा लें, है ना। कई बार ऐसा होता है कि बच्चों को ज़बरदस्ती फोर्स भी करना पड़ता है, तो आपको बार बार टेंशन नहीं रहेगी कि मुझे ही देना है। आप ऐसी जगह रखिए जहाँ से बच्चे ले सकें, है ना। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी ये मुनक्के भी इसमें करके रख दिए हैं कि जिसका जो मन करे वो निकालो और खा लो। कुछ चीज़ मैं स्नैक्स वगैरह भी बनाती हूँ ऐसे, तो उनको भी डब्बे में करके यहीं यहीं पर रख देती हूँ, ऐसी जगह पे जहाँ पे बच्चों का हाथ जाए और वो ईज़िली ले पाएँ। ऊपर मैंने रख दिए हैं कप, थोड़ी सी इसकी डेकोरेशन मैंने चेंज कर दी है और ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा था, चेंजिंग लग रहा था। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लग रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो थोड़ी सी मैं डीप cleaning भी डेली बेसिस पर करती हूँ। तो इस जो ये रैक है तो इसकी भी मुझे आज cleaning करनी थी। इसकी लाइनिंग निकाल कर मैंने इसको पोंछ दिया है और दोबारा से यहाँ पर बर्तनों को मैं अरेंज कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने साइज़ के अकॉर्डिंग ना यहाँ पर बर्तन रखे हैं, छोटी कटोरी बड़ी कटोरी उसके हिसाब से। जब भी हम बर्तन धोते हैं ना तो उनको बस पोंछ के हमें रखना होता है, अगर वो ऑर्गेनाइज है तो, और हर एक चीज़ का अगर आपने स्पेशल स्पेस बनाया हुआ है तो, वरना हमें ये लगता है कि भाई कहाँ रखें कहाँ रखें, है ना।
तो बस हमें इतना ध्यान रखना है कि हर एक चीज़ की एक जगह बनानी है। जो भी सामान आप अपने घर में ला रहे हैं ना, उसकी एक निर्धारित जगह बना दीजिए कि यहाँ पर इसकी जगह है, जो भी यूज़ करे, यूज़ करने के बाद इसे यहाँ पर रखे और ये फिर हैबिट डेवलप हो जाएगी आपकी भी और सबकी जो भी घर में मेंबर हैं। तो कुछ टिफ़िन्स वगैरह भी हैं, बड़े कटोरे हैं, टिफ़िन्स हैं, वो सब मैंने इसमें ही अरेंज कर दिए हैं। देखिए लिमिटेड सारा सामान है, लेकिन हाँ सारा अरेंज किया हुआ है और बढ़िया तरीके से इनको यूज़ भी कर सकते हैं और धोकर वापस से रख दीजिए। कोई भी इनको यहाँ पर इनकी जगह पर रख देगा देखकर। दोस्तों हमारी जो विंडो होती है ना, इसमें हमें बहुत ज़्यादा हवा भी आती है और धूप भी आती है, रोशनी भी आती है। लेकिन क्या होता है ना कि अगर हम इन्हें समय समय पर साफ़ ना करें तो इसके जो छेद होते हैं जाली के, वो बंद हो जाते हैं और जिससे कि ना तो यहाँ से हवा आ पाती है और रोशनी भी प्रॉपर नहीं आ पाती है। तो इसको भी बीच बीच में साफ़ करते रहिए, जिससे कि आपका जो वेंटिलेशन है किचन का, वो बना रहे। मैं बीच बीच में पंद्रह दिन में कम से कम करती हूँ, इसको मैं साफ़ कर देती हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा बीस दिन भी हो जाते हैं, पर कोशिश करती हूँ कि हाँ जल्दी से जल्दी इसको क्लीन करूँ। ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाने पड़ते, बस मैं इसमें पानी से इसे धो देती हूँ। पंद्रह बीस दिन में पानी डाल दो, जितनी भी धूल मिट्टी इस पर होती है, आप नोटिस कर रहे होंगे तो नीचे से काफ़ी मिट्टी धूल आ रही है है ना? तो सारी धूल मिट्टी इसमें धुल कर निकल जाती है। और बाद में क्या करना होता है, इसको एक कपड़े से पोंछ दीजिए। जो एक्स्ट्रा मिट्टी जो चिपक गई है या पानी रह जाता है, लकड़ी है ना क्योंकि, तो उसको हम पोंछ देंगे और वो साफ़ हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से मैं करती हूँ अपने किचन की cleaning. ये डीप cleaning नहीं है, ये रेगुलर cleaning है। बस इस तरीके से मैं अपने किचन को साफ़ रखने की कोशिश करती रहती हूँ। बस तो कुछ नई नई चीज़ें अपनाती हूँ, जो चीज़ें सूट होती हैं उन्हें रख लेती हूँ, बाकी को छोड़ देती हूँ। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। बाय बाय दोस्तों।